आपकी। जैसे आपको पता है किसका PIL का मतलब है Public Interest Litigation. किसका इंटरेस्ट? पब्लिक का जाग गया है किसमें? लिटिगेशन करने में, किसी के अगेंस्ट केस फाइल करने में। तो किसी भी, कोई भी पर्सन मुँह उठा के जा सकता है कि भाई मेरा तो इंटरेस्ट जाग गया है और उसमें लोगों का भी इंटरेस्ट है लिटिगेशन करने का, आ, केस फाइल करने का, तो चलिए करिए हमारा केस फाइल। तो PIL यही है। एक जुडिशियल एक्टिविज्म पिछली बार पढ़ाया था, ये PIL उसी का पार्ट है, जुडिशियल एक्टिविज्म। ओके, जो PIL आपका यूएसए में डेवलप हुआ था, जो पूरा ही प्रोसेस होता है नाइनटीन सिक्सटीज़ में। इंडिया में जो PIL है तुम्हारा, वो जुडिशियल एक्टिविज्म के तौर पे आया है। सुप्रीम कोर्ट का जो जुडिशियल एक्टिविज्म हुआ है नाइनटीन एटीज़ में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। किसके द्वारा? Justice V R Krishna Iyer के द्वारा और जस्टिस पी एन भगवती द्वारा। इन्होंने ही PIL दी है इंडिया में। किसने? वी आर कृष्णा अय्यर और पी एन भगवती, ये दोनों लोगों ने, दोनों जस्टिस ने आपकी PIL की टर्म दी है। PIL को आप सोशल एक्शन लिटिगेशन या फिर सोशल इंटरेस्ट लिटिगेशन भी बोलते हैं या फिर क्लास एक्शन लिटिगेशन भी इसको कहा जाता है। PIL का मतलब क्या है? देखिए, PIL के अंडर कोई भी पब्लिक स्पिरिटेड, अ, जो सिटीज़न है या सोशल ऑर्गेनाइजेशन है वो कोर्ट में जा सकता है। किसके लिए? राइट के एनफोर्समेंट के लिए, किसी भी पर्सन के राइट के एनफोर्समेंट के लिए, किसी भी ग्रुप के राइट के एनफोर्समेंट के लिए। ध्यान रखना, क्योंकि देखो बहुत सारे लोग हैं जो पो-, जो पुअर होते हैं और जिनको पता नहीं होता कि भाई आगे क्या करना है, कि इसको कैसे लड़ना है, या सोशली इकोनॉमिकली बैकवर्ड होते हैं, तो उनकी हेल्प करने के लिए कोई भी पब्लिक स्पिरिटेड सिटीज़न या फिर कोई ग्रुप उनकी हेल्प कर सकता है PIL के द्वारा। कोई भी, अ, तो PIL के ऐसा नहीं कोई इस वकील ही जाएगा, कोई भी पर्सन, पब्लिक का कोई भी मेंबर जिसको इंटरेस्ट हो कि भाई मैं लड़ूँगा तुम्हारे लिए, ओके, वो जा सकता है PIL के तहत। PIL के पर्पज़ क्या है? Vindication of the rule of law. Vindication का मतलब है किसी को सही मतलब ठहराना, और, um, facilitating, uh, effective access to justice to the socially, देखो सोशली और जो इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन है, जो सोशली और जो जिनके पास पैसे नहीं हैं, जो socially backward O B C S C S T वो लोग हैं, तो उनको जस्टिस प्रोवाइड करना, क्योंकि they don't have the money, they don't have resources अपने लिए लड़ने के लिए। और फंडामेंटल राइट्स का रियलाइजेशन करने के लिए, फंडामेंटल राइट्स प्रॉपरली फॉलो हो रहे हैं, वायलेट तो नहीं हो रहे। भाई सोशल इकोनॉमिक सेक्शन आपका केस नहीं लड़ पा रहे हैं अपने लिए, अपने पैसे की वजह से ना होने की वजह से, या फिर अपने एजुकेशन की वजह से उनको पता नहीं है चीज़ें क्या हैं, तो गलत है, एफ आर्स भी उनके वायलेट हो रहे हैं, तो ये PIL इसके लिए भी है। देखिए जो PIL है आपका बिल्कुल जो नॉर्मल litigation होती है उससे अलग है। हम्म, नॉर्मल में क्या होता है, दो पर्सन होते हैं, एक दूसरे अगेंस्ट केस करते हैं, हाँ, एक दूसरे के अगेंस्ट रिलीफ या फिर क्लेम करते हैं जो भी है। लेकिन PIL में ऐसा नहीं है। ये ऐसा ही नहीं आ, आ, सिर्फ राइट को इंफॉर्मेशन, एक इंडिविजुअल के राइट को इन्फोर्स करने के लिए ही नहीं, बल्कि ये आ, क्या प्रमोट करता है, ये एक पब्लिक इंटरेस्ट और एक ऐसी सोशल में वो प्रमोट करता है हारमोनी, ताकि आ, बहुत सारे लोगों को फ़ायदा हो। PIL का ये भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा है। PIL है एक कोऑपरेटिव एफर्ट है। कोऑपरेटिव यानी एक साथ मिलकर एक दूसरे के साथ, कौन-कौन, पिटिशनर जो होता है जो केस फाइल करता है, स्टेट होती है, पब्लिक अथॉरिटी होती है, कोर्ट होती है, मिल के काम करते हैं। किसके लिए, क्या सिक्योर करने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल राइट और बेनिफिट प्रिविलेजेस, किसके, वल्नरेबल सेक्शन के लिए और उनको सोशल जस्टिस देने के लिए। तो ये ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी है, मतलब सेट ऑफ गाइडलाइंस दी हैं कि भाई क्या क्या फॉलो होने चाहिए, कौन कौन सी चीज़ों के अगेंस्ट PIL दाखिल हो सकती है। ओके, और ये गाइडलाइन दो हज़ार तीन में और उसमें उन्नीस सौ तिरानवे में मॉडिफाई भी हुए हैं। जैसे जैसे ये कुछ केसेस हैं जिसमें PIL entertain हो सकती है, PIL दाखिल हो सकती है, जैसे बॉन्डेड लेबर मैटर्स है, नेगलेक्टेड चिल्ड्रन है, non payment of minimum wage है वर्कर्स की, कैजुअल वर्कर्स का एक्सप्लोइटेशन के लिए और लेबर लॉज के वायलेशन के लिए, इसमें भी PIL दाखिल हो सकती है। जैसे पुलिस के अगेंस्ट हो सकती है एफआईआर ना दर्ज करने के लिए, पुलिस कस्टडी में डेथ के लिए, वुमेन के एट्रोसिटीज़ के अगेंस्ट, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। पिटिशंस फ्रॉम राइट विक्टिम्स, इसके लिए भी PIL दाखिल हो सकती है। ओके, environmental पॉल्यूशन बहुत चल रहा है देखिए, तो इसके अगेंस्ट PIL दाखिल हो सकती है। फैमिली पेंशन के लिए PIL दाखिल हो सकती है।
देखिए इन केसेस में ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इन केसेस में आपके PIL दाखिल नहीं हो सकती, जैसे लैंडलॉर्ड टेनेंट मैटर्स में नो PIL, और सर्विस मैटर्स में नहीं, ग्रेचुएटी जो मिलती है जो सर्विसेज में होते हैं, और सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के अगेंस्ट जो कंप्लेंट्स होती हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के अगेंस्ट जो कंप्लेंट होती हैं, ओके, उनके अगेंस्ट भी आप PIL दाखिल नहीं कर सकते। और मेडिकल इंस्टीट्यूट, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जो एडमिशन के लिए आपका PIL दाखिल नहीं कर सकते। और जैसे भाई आपको कि, कि इस हाई कोर्ट में या फिर सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट कोर्ट में अपने केस को जल्दी सुनवाना है, उसमें PIL दाखिल नहीं कर सकते। देखिए अब गाइडलाइंस क्या है PIL के, आ, एडमिट होने का, कुछ तो रूल्स हैं PIL को एडमिट करने का। भाई हाँ, PIL के तहत आप केस हम सुनेंगे आपका, कौन-कौन सी गाइडलाइंस हैं, इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस पढ़ लेते हैं। Court should be fully satisfied that substantial public interest is involved before। देखिए कोर्ट को सेटिस्फाइड, फुली सेटिस्फाइड होना पड़ेगा, होना चाहिए कि एक बहुत बड़ा पब्लिक इंटरेस्ट है इस केस के लिए, ओके, अम, तो उसी के बाद ही, आ, वो PIL, as a PIL जो जाएगी और उस पर सुनवाई होगी। और एक, आ, ये भी कोर्ट को इंश्योर करना पड़ेगा कि जो, अम, पिटीशन फाइल होती है किसके द्वारा, बिजी बॉडीज़ के द्वारा, आ, या फिर अल्टीरियर मोटिव्स, जो मोटिव्स सही नहीं रह-, रहते जिनके, उनको डिस्करेज किया जाए। देखो कोर्ट को अब बहुत सारे लोग हैं फ्रिवलस, जो, जो धोखाधड़ी से या फिर जो फेक बात चीज़ें करके, आ, बस अपना बस टाइम ख़राब करने के लिए अपना और दूसरों का PIL पे PIL पे PIL दाखिल करते रहते हैं। तो कोर्ट को ये इंश्योर करना पड़ेगा कि पिटीशन जो फाइल होती हैं वो, आ, वो क्या हो, वो कोर्ट का टाइम बर्बाद ना करें और रिसोर्सेज बर्बाद ना करें। और, अम, कोर्ट क्या कर सकता है, उन पे इम्पोज कर सकता है जो एग्जाम्पलरी कॉस्ट हो सकती है, ओके, आ, फ़ाइन लगा सकता है, बहुत सारी चीज़ें कर सकता है, वो गलत तरीके से PIL का फ़ायदा उठाते हैं। तो चलिए, that's, that's enough for PIL. Care yourselves, thank you so much.